हेलो दोस्तों, आपका फिर से एक नए video पे स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में आपको बताने वाले हैं कि आप अगर अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड भूल गए हैं तो कैसे आप उसे पासवर्ड को पता कर सकते हैं, किस तरह पता कर सकते हैं और क्या प्रोसेस होता है पासवर्ड पता करने का। उस सभी में से मैं सबसे आसान तरीका आपको बताऊंगा जिससे कि आप अपना पासवर्ड बहुत ही आसान तरीके से रिकवर कर सकते हो, उसे जान सकते हो कि आपका जो फेसबुक पासवर्ड है वो क्या था और वो जो पासवर्ड है आप आसानी से उस पासवर्ड को भी चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों ये सब कैसे करें सब कुछ बताएंगे आपको इस video में। उससे पहले आप video को एंड तक देखते रहिएगा। अगर video अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सिंपली दोस्तों हमें ओपन कर लेना है अपना फेसबुक। फेसबुक ओपन करते ही हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। जब अगर दोस्तों आपका पासवर्ड पता करना है, उसे रिकवर करना है, तो यहाँ पे आपको दो चीज़ डालना आवश्यक है। दो चीज़ डालना ज़रूरी है, एक तो अपना ईमेल आईडी या फिर अपना फ़ोन नंबर। अगर दोस्तों आपके पास ये नहीं है तो आप कभी भी अपना जो फेसबुक पासवर्ड है उसे रिकवर नहीं कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों इस video को अगर एंड तक देखिएगा तो अगर आप आपको अपना पासवर्ड भी याद है, अगर आप पासवर्ड नहीं भूले हो तो दोस्तों अगर आप पासवर्ड भूल भी जाओगे तो उसे आप आसानी से रिकवर कर सकते हो। तो इस video को दोनों आदमी देखिएगा, जिन जिनको पासवर्ड पता है और जिनको पासवर्ड नहीं पता है। तो सिंपली दोस्तों हम यहाँ पे अपना इंटर कर देते हैं अपना ईमेल आईडी। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो मैंने यहाँ पे अपना ईमेल आईडी है जो इंटर कर दिया है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, दोस्तों मैं ये जो है यहाँ पे आप जो देख पा रहे हो मेरा ईमेल आईडी है दोस्तों हाइड है, लेकिन मैंने यहाँ पे अपना जो ईमेल आईडी है इसमें अंदर में डाल दिया है। तो यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दिए, जो आपका फेसबुक ईमेल आईडी होगा वो यहाँ पे इंटर कर दीजिएगा या फिर मोबाइल नंबर होगा वो यहाँ पे इंटर कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको पासवर्ड पे क्लिक नहीं करना है, आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे जब आप क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है, आपको यहाँ पे अपना जो फ़ोन नंबर है वो इंटर करना है। तो जैसा कि अगर आपके पास अगर फ़ोन नंबर नहीं है तो आप यहाँ पे जो आपका ईमेल आईडी है वही आप यहाँ पे इंटर कीजिएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे नीचे में ईमेल आईडी लिखा हुआ आ रहा है नंबर के नीचे, तो हम यहाँ पे ईमेल पे क्लिक कर दिए और यहाँ पे जो हमारा ईमेल आईडी है उसी को यहाँ पे इंटर करेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अपना जो ईमेल आईडी है वो इंटर कर लिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे। से अब दोस्तों आपको यहाँ वाले जो ऑप्शन इस पर क्लिक कर देना है। जैसे जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो दोस्तों, जैसा कि आपका जो जो ये मेरा है Prajapati Tricks, ये वो फेसबुक आईडी, ये जो आपका भी जो भी होगा जिस नाम से होगा वो यहाँ पे शो होने लगेगा। यहाँ पे जो ईमेल आईडी है उसका शो होगा। तो दोस्तों मैंने चलिए यहाँ पे ईमेल आईडी शो हो रहा है तो यहाँ पे सिंपली हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। जब आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ कोड आएगा आपके मेल पे, उसको आपको सिंपली यहाँ पे इंटर कर देना है। इसके लिए पहले आपको सेंड ईमेल अगेन पे क्लिक कर देना है जब आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ से सेंड हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे ईमेल आईडी पे कोड आ चुका है। चलिए पहले उस कोड को देखकर यहाँ पे इंटर कर लेते हैं। तो दोस्तों हमारा जो कोड आया था वो हमने सिंपली यहाँ पे कर दिया है इंटर। अब यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है, सिंपली दोस्तों हम इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, फिर यहाँ पे कंटिन्यू पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे टाइप ए न्यू पासवर्ड, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे आपको जो नया पासवर्ड डालने के लिए बोल रहा है, तो आप यहाँ पे जो नया पासवर्ड है, आप जो भी पासवर्ड डालना चाहते हो उस पासवर्ड को आप यहाँ पे इंटर कर लीजिएगा और सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। इस पासवर्ड को आप याद रखिएगा या फिर स्क्रीनशॉट ये सब ले लीजिएगा और अच्छे जगह कहीं पे सेव कर लीजिएगा ताकि ये पासवर्ड जो है आपको याद रहे, पता रहे। तो दोस्तों यहाँ पे हम अपना एक पासवर्ड डालकर कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं।
तो
पासवर्ड डालकर जब हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ से हम कर देते हैं नो thanks ये सब। और जैसा कि आप देख पा रहे हो जो हमारा आईडी था, फेसबुक आईडी था, वो पूरी तरह से रिकवर हो चुका है और जो हम पासवर्ड भूले हुए थे वो भी आ चुका है और मेरे मेल पे एक मैसेज भी आ गया है पासवर्ड रीसेट।
कि का तो
दोस्तों video लंबी हो रही है, लेकिन दोस्तों हम आपको बता दें कि अगर दोस्तों आप चाहते हो कि जैसे कि आपका तो ये ओपन होता ही है, जैसे आपका फेसबुक आता ही है, लेकिन आप फेसबुक का पासवर्ड भूल गए हो तो कभी भी जब आप लॉग आउट करोगे तो जो आपका फेसबुक है वो वापस नहीं आ पाएगा फिर से। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है, कैसे आप पासवर्ड को पता कर सकते हैं, ये सब कुछ मैं दूसरे नेक्स्ट video में बताऊंगा। इसके लिए आपको comment करना होगा, तो ना ज़्यादा उस पर comment आएगा मैं उतना ही जल्दी video बना दूँ।
जितना।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ video अच्छी लगी होगी, तो लाइक शेयर करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे वीडियोस देखने के लिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।